नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है योगा संस्कृति लाइफस्टाइल विद उषा में। आज मैं आपको बताऊंगी प्राणायाम के बारे में। प्राणायाम के अनुसार प्राणायाम करने के क्या लाभ हैं, पूरक रेचक और कुंभक क्या है। इसके अलावा श्वास जो हम लेते हैं उसमें हमारा पेट फूलता है अथवा सिकुड़ता है। यदि फूलता है तो वो सही क्रिया है श्वास लेने की, या सिकुड़ता है वो क्रिया है सांस श्वास सही लेने की। तो इन सब बात बातों के बारे में आइए हम आपको बताती हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। प्राणायाम के अनुसार जो प्राणायाम है, श्वास लेना क्या है? श्वास लेना ही जो है प्राणायाम के अनुसार एक योग कला है। तो प्राणायाम के अनुसार जो पूरक और रेचक और कुंभक है, पूरक क्या है? जो श्वास जो हम लेते हैं अंदर, श्वास जो इनहेल की जाती है, इनहेल करना ही पूरक होता है। पूरक द्वारा जो गहरी लंबी श्वास देर तक अंदर ली जाती है। इससे क्या होता है, पूरक द्वारा जो हमारा श्वसन संस्थान यानी हमारा जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है वो हमारा स्ट्रांग होता है। इसके अलावा उद्दीप्त होता है। उद्दीप्त का कहने का मतलब है कि वो एक्टिव रहता है। इसके अलावा रेचक क्या है, रेचक द्वारा श्वास देर तक बाहर छोड़ी जाती है, यानी कि एक्सहेल करना। एक्सहेल से क्या होता है, हम देर तक गहरी लंबी श्वास छोड़ते हैं, बाहर की ओर छोड़ते हैं। तो इससे क्या होता है, जो हमारे अंदर की जो दूषित और विषैली वायु है उसको हम बाहर निकाल पाते हैं। और कुंभक क्या होता है, कुंभक का मतलब होता है श्वास को रोकना। जब हमने श्वास को इनहेल किया तो इनहेल करने से क्या होता है, फिर हमने श्वास को बाहर अंदर मतलब रोक लिया और श्वास को ना हमने बाहर की ओर छोड़ा, श्वास को अंदर ही रोके रखने को ही हम कुंभक कहते हैं। कुंभक से संपूर्ण शरीर के भीतर ऊर्जा का वितरण होता है। ऊर्जा का वितरण होने का अर्थ है कि हमने जो श्वास ली है वो हमारे पूरे इंटरनल ऑर्गन के अंदर वो श्वास जाती है और हमारी छोटी से छोटी कोशिकाओं में भी वो श्वास पहुंचती है, जिससे कि वो एक्टिव और क्रियाशील हो जाती हैं। तो प्राणायाम करने के अनेक लाभ हैं, आइए इसके बारे में मैं आपको बताती हूँ। प्राणायाम करने से फेफड़े मजबूत होते हैं, शरीर में ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन ऑक्सीजन पहुंचती है, मन की चंचलता दूर होती है, शरीर और मन की शुद्धता हो जाती है। इसके साथ साथ शरीर के विकार भी निकल जाते हैं और फेफड़ों में जो है ऑक्सीजन ज़्यादा से ज़्यादा ग्रहण करने की क्षमता बढ़ जाती है और अधिकतम वायु संचार करने से फेफड़े सक्षम हो जाते हैं। इस तरह से प्राणायाम के बहुत से लाभ हैं। तो अब हम बात करते हैं यहाँ पर कि श्वास जो हम लेते हैं, श्वास लेने की जो हमारी टेक्निक है वो हमारी सही है या नहीं। तो आइए उसके बारे में मैं आपको बताती हूँ। देखिए, जब हम श्वास लेते हैं तो श्वास लेते समय हमारा पेट फूलता है और श्वास छोड़ते समय हमारा पेट सिकुड़ता है।
श्वास लेते समय हमारा पेट फूलता है और श्वास छोड़ते समय हमारा पेट सिकुड़ता है। तो समझना चाहिए कि हमारा डायफ्राम डायफ्राम जो हमारे पेट में होता है, ठीक से काम कर रहा है। यदि इसके विपरीत क्रिया हो रही है तो इसका तात्पर्य है कि डायफ्राम उल्टा चल रहा है। इसको ठीक करने के लिए हम प्राणायाम करते हैं। डायफ्राम के ठीक होने के बाद जो है हम श्वास प्रश्वास स्वतः ही लंबा और गहरा होने लगता है। इसलिए अब आप चेक करिए कि जब आप श्वास ले रहे हैं तो आपका पेट फूल रहा है या फिर सिकुड़ रहा है। इस तरीके से यदि आप, यदि पेट श्वास लेते वक्त फूलता है और श्वास छोड़ते समय सिकुड़ता है तो आप समझ लीजिए कि आप जो श्वास ले रहे हैं वो ठीक से ले रहे हैं। यदि इसकी उल्टा हो रहा है तो आप समझ लीजिए कि ये गलत हो रहा है। इसलिए इस क्रिया को आप ठीक करिए और प्राणायाम को कोशिश करिए प्राणायाम करने की। तो प्राणायाम करने प्राणायाम आप जब कभी भी करें तो साफ़ और शुद्ध वायु में ही करें, इसका बेनिफिट आपको ज़्यादा मिलेगा। तो फिर आज के लिए बस इतना ही। आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, यूज़फुल रही होगी आपके लिए। तो यदि यूज़फुल रही हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें और न्यू सब्सक्राइबर प्लीज़ सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।